काफ़ी लोगों को परफेक्ट बेसन के दानेदार लड्डू बनाना काफ़ी कठिन काम लगता है, पर अगर आपने इसे एक बार बना लिया मेरे बताए तरीके से तो आप ज़रूर इसे बना लेंगे और बहुत इजी है, मुश्किल से आधा घंटा लगता है इसको बनाने में और बिल्कुल पहली बार में ही ये परफेक्ट बनेगा। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया दानेदार लड्डू बिल्कुल मार्केट जैसा ये बनकर तैयार हुआ है। तो आइए फटाफट से इसको बनाना शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले तगार बना लेते हैं। तो तगार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप चीनी और आधा कप पानी ले लेंगे। तो हमारे यहाँ तगार भी इसे बोला जाता है या चीनी का बूरा भी बोला जाता है। तो ये इजीली मार्केट में भी अवेलेबल है, लेकिन अगर आप घर में बनाएंगे तो बिल्कुल साफ़ रहता है और कहीं कोई गंदगी वगैरह नहीं रहती इसमें। तो अब इसे लगातार चलाते रहेंगे। तो आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम लोग बेसन का लड्डू खाते हैं तो वो काफ़ी दानेदार होता है। तो अगर आप चीनी को पीस कर इसमें डालेंगे, जैसे कि मिक्सी वगैरह में पीस लेंगे, तो आपके लड्डू बिल्कुल मार्केट जैसा दानेदार नहीं बनकर तैयार होगा। इसलिए तगार बनाना बहुत मतलब मस्ट है। या तो आप ख़रीद कर इसमें मिलाएं या तो घर में बना लें। इस ज़्यादातर मैं जब भी बेसन के लड्डू घर में बनाती हूँ तो तगार को घर में ही बनाकर रेडी करती हूँ। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और इसे लगातार चलाते रहना है, क्योंकि चीनी अगर नीचे से थोड़ा भी मतलब जलने लगेगा, पकड़ लेगा ना पैन को, तो तुरंत वो रेड कलर का आ जाता है, बिल्कुल वाइट मतलब हमारे तगार बनकर तैयार नहीं होंगे और जला जला सा महकेगा। तो अब इसमें डाल देंगे, छोटा चम्मच मैंने लिया है, दो चम्मच यहाँ मैंने घी डाला है। इससे क्या होता है कि बहुत ही अच्छा मतलब साइन आ जाती है इस तगार में। तो ये देखिए घी मैंने डाल दिया है और इसे लगातार चलाते रहेंगे और धीरे धीरे क्या होगा कि ये गाढ़ा होने लगता है और लगेगा कि बिल्कुल दानेदार, जैसे चीनी मेल्ट होकर दरदरा सा हो जाता है ना, उसी तरह से। तो ये देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर कि बिल्कुल भुरभुरा सा हो गया है और ये बिल्कुल सूखने लगा है। जैसे जैसे चीनी सूख मतलब अच्छी तरह से मेल्ट होकर सूखने लगेगा, ये भुरभुरा सा होकर तैयार हो जाता है। तो ये ध्यान रखना है कि इसमें कोई गांठ वगैरह ना रह जाए। तो यहाँ मैंने एक मैसर ले लिया है और उसी से अच्छी तरह से गर्म गर्म ही इसे मैश कर रही हूँ, जिससे कि कोई भी गांठ इसमें या गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। और ये एक से दो मिनट तक इस तरह से करने से क्या होता है, चीनी बिल्कुल मतलब भुरभुरी सी हो जाएगी। ये देखिए, तो घर में ही बहुत ही अच्छा मार्केट जैसा तगाड़ बनकर बिल्कुल मैंने रेडी कर लिया है और ये अब ठंडी भी हो चुकी है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया तगाड़ घर में बनकर तैयार हो गई है। अब यहाँ पे एक बर्तन में ले लेंगे ढाई कप बेसन, यानी ग्राम में ये ढाई सौ ग्राम है। और चीनी मैंने एक कप लिया है, ढाई कप बेसन लिया है। तो यही मेजरमेंट रखिएगा और इसी हिसाब से अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में लड्डू बनाना है तो आप एडजस्ट कर लीजिएगा। और अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच देसी घी और साथ में डाल देंगे दो चम्मच पानी या दूध डाल दीजिएगा। तो दूध भी बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडा होना चाहिए और पानी भी जब भी आप डालिए ठंडा डालिए। तो यहाँ मैंने पानी का इस्तेमाल किया है। तो ये बारीक वाला बेसन है जो जनरली हम लोग के घरों में रहता है, पकौड़ी वगैरह हम लोग बनाते हैं। मोटा बेसन से तो केवल लड्डू ही बन सकता है। तो वो अगर आपके पास मोटा वाला बेसन है जिससे लड्डू बनाया जाता है तो ये स्टेप जो मैं यहाँ कर रही हूँ स्किप कर दीजिएगा।
तो इस तरह से दोनों हाथों के बीच में रख कर बेसन को अच्छी तरह से रब करना है। तो इससे क्या होता है कि जो ये बारीक वाला बेसन है ना, बिल्कुल जैसे मोटा वाला बेसन होता है दरदरा सा खाने में लगता है, उसी तरह का टेक्सचर में ये आ जाएगा। तो इस तरह से आप पाँच से छः मिनट तक हाथों की हथेलियों के बीच में रख कर इसे अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। तो अब ये रेडी हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसे मोटी वाली छन्नी से छान लेंगे। तो बारीक वाली छन्नी से यहाँ नहीं छानिएगा, मोटी वाली छन्नी से। इस तरह से क्या होता है कि बिल्कुल बेसन एक साथ हो जाएगा, जैसे सूजी का टेक्सचर होता है ना, उसी तरह से हो जाएगा। सूजी का या सूजी से मतलब मोटा ही समझिए, ऐसा ये बनकर तैयार हो जाता है। तो इससे लड्डू अब बनेगा बिल्कुल परफेक्ट दानेदार। अब आइए आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया है, गैस को ऑन कर दिया है और घी डाल देंगे। तो यहाँ टोटल मैंने थ्री बाई फोर कप घी का इस्तेमाल इसमें किया है। तो ढाई कप बेसन मैंने लिया है, एक कप चीनी और थ्री बाई फोर कप यहाँ पे घी लिया है मैंने। तो उसी घी में से मैंने पहले भी दो चम्मच डाला है और दो चम्मच मैंने बचा कर रखा है, बाद में इसमें डालूँगी। तो ये देखिए, इस तरह से बेसन को घी में मिलाते हुए बिल्कुल धीमी आंच पे इसे हमें लगातार 10 से 15 मिनट तक भूनना है। फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। हाथों की मेहनत अच्छी खासी हो जाती है, लेकिन जब लड्डू बनकर तैयार होता है ना तो बिल्कुल मन खुश हो जाता है। तो इस तरह से इसे लगातार चलाते हुए भुनना है। धीरे धीरे अभी ये जो ड्राई सा लग रहा है बेसन धीरे धीरे क्या होता है कि जैसे जैसे ये भुनता जाएगा, कलर भी चेंज होता जाएगा और जो घी है वो रिलीज़ होने लगता है। तो चार से पाँच मिनट हो चुका है हमें भूनते हुए, ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसका टेक्सचर अलग हो गया है, बेसन का कलर भी अलग हो गया है। और ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को हमें कम ही रखना है, तेज़ बिल्कुल नहीं करना है। तो इसी तरह से चलाते हुए लगातार आठ से दस मिनट भून लिया है मैंने। और इसमें क्या किया मैंने थोड़ा सा पानी के छींटे डाल दिए हैं। इससे क्या होता है कि बेसन जो है और ज़्यादा दानेदार हो जाता है। तो दो बार मैंने पानी के थोड़े से छींटे डाले हैं और अच्छी तरह से भुना है। और लास्ट में जो दो चम्मच मैंने घी बचा के रखा था उसे भी इसमें डाल दिया है। और सब मिलाकर इसे मैंने टोटल चौदह से पंद्रह मिनट तक धीमी आंच पे भुना है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें कलर आ गया है और सौंधी सी खुशबू भी आ रही है। लेकिन आप देखिएगा कि बेसन का इसमें मतलब कलर चेंज नहीं हुआ, बस लाइट गोल्डन कलर आया है, जैसा मार्केट में मिलता है ना बिल्कुल ऐसे ही। तो और देखने में दानेदार कितना लग रहा है आप देख सकते हैं बिल्कुल पास से। तो रेडी हो चुका है बेसन भून के। तो इसे गर्म-गर्म ही किसी प्लेट में या थाली में आप निकाल लीजिए। तो इसे निकालने के बाद भी दो से तीन मिनट तक चलाते रहना है, जिससे कि ये मतलब नीचे से रेड कलर का ना हो जाए, क्योंकि अभी बेसन काफ़ी गर्म है ना, तो इसे चलाना बहुत ज़रूरी है। तो अब इसे ठंडा होने देंगे।
तो इसका देख के कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो ये अब ठंडा हो चुका है, 20 से 25 मिनट हो चुका है इसे रखे। अब बिल्कुल हल्का सा गर्म है, तो हाथों से मैंने टच करके देख लिया है। और अब इसमें जो मैंने यहाँ पे तगार बना कर रखा यानी चीनी का बूरा, उसे सारा डाल देंगे इसमें और इसको डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर यहाँ आधा चम्मच डाला है। तो इलायची पाउडर आप आ, मतलब अगर आपको पसंद हो तो डाल सकते हैं। यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी आपको पसंद है, जो भी नट्स वगैरह काट करके छोटे छोटे पीसेज में डाल सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। लेकिन मैं यहाँ प्लेन बना रही हूँ, तो यहाँ मैंने कुछ भी नहीं डाला है, बस थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है। तगार और बेसन अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। जब भी आप तगार बेसन में डालें तो ध्यान रखिएगा कि बेसन ठंडा होना चाहिए, अगर गर्म रहेगा तो चीनी पिघलने लगेगी और वो गीला हो जाएगा। अब लड्डू बना लेते हैं। तो आप अपने मनपसंद साइज़ का लड्डू बना लीजिए, जैसा भी आपको पसंद है। मैं बिल्कुल नींबू जैसे आता है नॉर्मली ना, उसी साइज़ का लड्डू बना रही हूँ और बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, फटाफट से लड्डू बनाकर तैयार कर लिया है मैंने और काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे बने हैं लड्डू। और इस रक्षाबंधन पे आप इसे ज़रूर बनाइएगा। मेरे वीडियो कहाँ से देख रहे हैं हमें बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा। तो ये देखिए, बेसन के लड्डू बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनकर तैयार है। और इसको डेकोरेट करने के लिए थोड़ा सा मैंने पिस्ता को ऊपर से लगा दिया है, चांदी का वर्क भी थोड़ा सा लगा दिया है, जिससे बिल्कुल लगेगा कि नहीं कि घर में ये बना हुआ है। तो ये बेसन के लड्डू बनाकर मैंने रेडी कर लिया है। और जब घर में कुछ मीठा बने तो भगवान को तो भोग लगाना ही चाहिए। तो मैं जब भी कुछ मीठा बनाती हूँ तो भोग ज़रूर लगाती हूँ। और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखा रही हूँ तोड़कर, ये देखिए बिल्कुल दानेदार बनकर तैयार हुआ है ना बेसन का लड्डू। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take care and bye.